Hello students, we are reading chapter 1 Understanding Diversity of Social and Political Life or Civics. Okay, so let's continue. What does diversity add to our lives? Diversity means विविधता है ना तो विविधता हमारे जीवन को कैसे समृद्ध करती है ओके तो so just like Sameer एक एंड समीर दो became friends you might have friends who are very different from you. You have probably eaten different kinds of food in their homes, celebrated different festivals with them, tried out the clothes they wear and learned some of their languages as well. जैसे समीर एक और समीर दो दोस्त बने, ठीक वैसे ही आपकी भी फ्रेंड्स होंगी जो आपसे बहुत अलग होंगी। आपने शायद उनके घर में अलग तरह का खाना खाया होगा, उनके साथ अलग अलग फेस्टिवल सेलिब्रेट किए होंगे, उनके कपड़े पहनकर देखे होंगे और थोड़ी बहुत उनकी लैंग्वेज भी सीखी होगी, ठीक है? तो यहाँ पर दिया हुआ है make a list of the food that you have eaten from different parts of India make a list of the language besides your mother tongue that you can speak at least one or two words of. तो लिस्ट बनाना है कि आपने इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स के कौन कौन से फ़ूड खाए हैं, ठीक है, व्यंजन खाए हैं, और अपनी mother language sorry mother tongue मतलब जो मातृभाषा होती है ना, मातृभाषा के अलावा उन लैंग्वेज की लिस्ट बनाइए जिनके आप कुछ वर्ड्स भी जानती हैं। ओके तो you probably like reading and hearing stories and adventures about different animals, people and even ghosts. Perhaps you even enjoy making up stories yourself. Many young people feel happy when they read a good story because it gives them lots of ideas to make up more stories. People who write stories get their ideas from all sorts of different places, from books and real life and from their imagination. आपको शायद डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एनिमल्स, ओके, और भी बहुत सी ऐसी घटनाएँ होंगी और घोस्ट मीन्स भूतों की स्टोरीज पसंद होंगी, तो संभव है कि आपको खुद स्टोरी बनाना भी पसंद होगा। तो एक अच्छी स्टोरी पढ़ने से हमेशा खुशी मिलती है, उसको पढ़कर और ज़्यादा कहानियाँ या स्टोरीज बनाने के लिए नए नए आइडियाज़ मिलते हैं। जो लोग स्टोरीज लिखते हैं वो डिफरेंट सोर्सेस जो होते हैं, विभिन्न स्रोतों जैसे बुक्स और रियल लाइफ और इमेजिनेशन से भी प्रेरणा लेते हैं, मीन्स कल्पना, ठीक है। कुछ लोग जंगल में, है ना, फॉरेस्ट में एनिमल्स के नज़दीक रहे और रहे हैं और उन्होंने एनिमल्स की फ्रेंडशिप, ओके, दोस्ती और फाइट के बारे में भी कहानियाँ लिखी। कुछ और लोगों ने किंग्स और क्वींस के बारे में पढ़कर, है ना, उनका वृतांत पढ़कर प्यार और सम्मान के किस्से लिखे हैं, ठीक है। कुछ ने अपने बचपन की यादों में गोते लगाए, स्कूल और फ्रेंड्स की मेमोरीज से निकाल कर कुछ साहसी कहानियाँ लिखी। ओके, तो इमेजिन कीजिए जिनकी कहानियाँ आपने सुनी या पढ़ी हैं, उन सभी स्टोरी राइटर या स्टोरी जो सुनाने वाले होते हैं टेलर, स्टोरी टेलर को ऐसी जगह पर रहना पड़े जहाँ लोग केवल दो ही रंग के कपड़े पहनते हों, रेड और वाइट, एक तरह का खाना खाते हों, शायद सिर्फ आलू, है ना, समान रूप से केवल टू, है ना, टू पशु पक्षी, दो पशु पक्षियों को पालते हों, फॉर एग्जाम्पल हिरण और कौआ, ओके, डियर और क्रो, और केवल स्नैक एंड लैडर, सांप सीढ़ी खेल से अपना मनोरंजन करते हों। तो ऐसी जगह रहकर वे कैसी स्टोरियां लिख पाएंगे, कैसी स्टोरीज लिख पाएंगे? तो imagine that you are a writer or an artist who lives in the place described above. Either write a story or draw a picture of your life here. Do you think you would enjoy life living in a place like this? List 5 different things that you would miss the most if you lived there. मान लीजिए कि आप एक आर्टिस्ट हैं, मीन्स चित्रकार, है ना, या एक राइटर हैं, कहानीकार, जो इस जगह पर रहती हैं। तो इस प्लेस के लाइफ पर एक कहानी लिखना है, स्टोरी लिखना है, या आपको ड्रॉ करना है, चित्र बनाना है। तो क्या आप सोचते हैं कि आपको ऐसी जगह में रहने में मज़ा आएगा? तो उन पांच चीज़ों की आपको लिस्ट बनाना है जिनकी कमी ऐसी जगह में सबसे ज़्यादा महसूस होगी। Okay, now diversity in India. India is a country of many diversities. We speak different languages, have various types of food, celebrate different festivals, practice different religions. But actually, if you think about it, we do many things that are similar except that we do them in different ways. Bharat जो है डाइवर्सिटीज की कंट्री है, मीन्स भारत विविधताओं का देश है और हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की यहाँ लैंग्वेज बोलते हैं, डिफरेंट टाइप का खाना खाते हैं, अलग-अलग फेस्टिवल्स सेलिब्रेट करते हैं और डिफरेंट डिफरेंट रिलीजियस, है ना, धर्म का पालन करते हैं, ठीक है, रिलीजन्स का पालन करते हैं। लेकिन अगर डीपली आप सोचें तो वास्तव में हम एक ही तरह की चीज़ें करते हैं, केवल हमारे करने के तरीके अलग हैं। Okay, so how do we explain diversity? कैसे आप एक्सप्लेन करेंगे डाइवर्सिटी को, ठीक है। तो करीब दो सवा दो सौ वर्ष, little more than two hundred years ago, ठीक है, 200 साल पहले जब ट्रेन, एरोप्लेन, बस और कार हमारे लाइफ का हिस्सा नहीं थे, तब भी लोग वर्ल्ड के एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक ट्रैवल करते थे। वे वाटर, है ना, पानी के जो जहाज़ होते थे, घोड़ों, हॉर्सेस या कैमल्स पर बैठकर या फिर पैदल चलकर ट्रैवल करते थे। तो अक्सर ये जर्नी खेती, है ना, जो फ़ार्मिंग होती थी और बसने के लिए नई ज़मीन की तलाश में या फिर व्यापार के लिए की जाती थी। ओके, ट्रैवलिंग में बहुत समय लगता था, इसलिए लोग नई जगह पर अक्सर काफ़ी लंबे समय तक ठहर जाते थे। इसके अलावा सूखे और अकाल के कारण भी कई बार लोग अपना घर बार छोड़ देते थे। उन्हें जब पेट भर खाना तक नहीं मिलता था तो वे नई जगह जाकर बस जाते थे। कुछ लोग काम की तलाश में और कुछ युद्ध के कारण घर छोड़ देते थे। जब लोग नई जगह में बसना शुरू करते थे तो उनके रहन सहन में थोड़ा बदलाव आ जाता था। कुछ चीज़ें वे नई जगह की अपना लेते थे और कुछ चीज़ों में वे पुराने ढर्रे पर ही चलते रहते थे, ठीक है। तो इस तरह से उनकी लैंग्वेज, उनका फूड, म्यूज़िक, रिलीजन सब में नए और पुराने का मिश्रण होता रहता था, है ना। तो उनका कल्चर और न्यू प्लेस का जो कल्चर होता था उसमें आदान प्रदान होता रहता था, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट, और धीरे धीरे एक मिश्रित यानी मिली जुली संस्कृति उभरी, ठीक है, समथिंग न्यू एंड डिफरेंट। तो अगर अलग अलग रीजन्स का की हिस्ट्री देखें तो हमें पता चलेगा कि किस तरह डिफरेंट कल्चरल का इन्फ्लुएंस मीन सांस्कृतिक प्रभाव ने वहाँ की लाइफ और कल्चर को शेप देने में योगदान दिया है। तो इस तरह से कई क्षेत्र अपने स्पेशल हिस्ट्री के कारण, है ना, यूनिक हिस्ट्री के कारण डाइवर्स हो जाते थे, है ना। तो ठीक इसी प्रकार लोग डिफरेंट डिफरेंट तरह की जियोग्राफिकल एरिया में किस तरह सामंजस्य बैठाते थे, उसमें भी डाइवर्सिटी उत्पन्न होती थी। फॉर एग्जाम्पल सी, है ना, समंदर के पास रहने में और हिली एरियाज में रहने में बहुत डिफरेंट होता था। ना केवल वहाँ के लोगों के क्लॉथ्स और जो उनका फूड होता था उनकी आदतों में फ़र्क होगा, बल्कि जिस तरह का काम वे करेंगे वे भी अलग होंगे, है ना, डिफरेंट होंगे। सिटीज़ में अक्सर लोग यह भूल जाते हैं कि उनका जीवन उनके सॉरी फ़िज़िकल सराउंडिंग्स मीन्स भौतिक वातावरण में किस तरह गहराई से जुड़ा हुआ है। ऐसा इसलिए कि सिटीज़ में लोग बहुत विरले ही अपनी खुद की वेजिटेबल्स या ग्रेन्स उगाते हैं, वे इन चीज़ों के लिए मार्केट पर ही डिपेंडेंट होते हैं। तो चलिए इंडिया के टू पार्ट्स लद्दाख और केरल के एग्जाम्पल के जरिए ये समझने की कोशिश करते हैं कि किसी एरिया की डाइवर्सिटी पर उसके ऐतिहासिक और भौ सॉरी भौगोलिक कारकों पर क्या असर पड़ता है है ना? तो आप एटलस में देख सकते हैं इंडिया का नक्शा, ठीक है? मैप देखें और उसमें ढूंढिए कि ये दोनों क्षेत्र लद्दाख और केरल कहाँ पर है। इन दोनों एरियाज की जियोग्राफिकल पोजीशन, वहाँ के फूड, क्लॉथ्स और बिजनेस को कैसे प्रभावित करती है, उनकी लिस्ट बनाना है, ठीक है? तो अब देखें आप यहाँ ये पिक दिखाई हुई है आपको लद्दाख की, the dry barren landscape of the mountainous desert of Ladakh. Barren means होता है बंजर, ठीक है, और माउंटेनियस हिली एरिया है ये, है ना, और डेजर्ट भी है ये, रेगिस्तान है लद्दाख का, ओके, सूखा। तो लद्दाख जो है एक डेजर्ट है, है ना। तो इसके बारे में हम कल पढ़ेंगे, लद्दाख और केरल के बारे में, ओके।